हेलो, स्वागत है आप सबका life bags sajal vats में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बेसिक्स ऑफ company law. और ये, अ, इसको शुरू करने से पहले दो बातें इंपॉर्टेंट हैं। पहली बात तो अपना जो भी स्टडी मटेरियल है आपका वो अपने पास रखिएगा, अपनी बुक, अपने नोट्स या जो भी आई सी एस आई का स्टडी मटेरियल है वो सब जो भी चीज़ें आपने अपने पास रखिएगा। और दूसरी बात कि ये जो वीडियो है ये स्पेशली कंपनी सेक्रेटरी स्टूडेंट्स के लिए है, लेकिन फिर भी क्योंकि हम यहाँ पे basics of company law discuss करेंगे तो ये इक्वली रेलेवेंट है किन के लिए, सीए और सीएमए स्टूडेंट्स के लिए भी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो बहुत सारे फॉर्म्स ऑफ बिजनेस होते हैं, यानी कि आप जो आपका नेचर ऑफ बिजनेस है, यानी कि जिस तरह का बिजनेस है, जो आपका काम है, आप चाहे आइसक्रीम बेचते हो, आइसक्रीम बनाते हो, कपड़े बेचते हो, जो भी है, इसको हम कहते हैं नेचर ऑफ बिजनेस। अब इसको करने के लिए आपको एक फॉर्म ऑफ बिजनेस जो है कहीं ना कहीं यूज़ करनी होती है। तो बड़े सारे फॉर्म ऑफ बिजनेस है इंडिया में, जैसे sole proprietorship, partnership, company, cooperative society, LLP, trust, बहुत सारे जो है फॉर्म्स ऑफ बिजनेस हैं। लेकिन अगर आप कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस चुनते हो तो आपको जो रेगुलेट करता है लॉ, क्योंकि रेगुलेट करना ज़रूरी है, कोई भी अगर सोसाइटी में काम होता है तो उस, जब तक उसकी लीगल बैकिंग नहीं आती तब तक कोई बंदा उस फॉर्म ऑफ बिजनेस को किसी भी तरह से कर जाएगा, तो चीटिंग भी कर सकता है वो लोगों के साथ। तो इसलिए हर फॉर्म ऑफ बिजनेस के लिए एक सेट ऑफ लॉज हैं जो उस फॉर्म ऑफ बिजनेस को रेगुलेट करते हैं, गवर्न करते हैं। तो जो हमारा कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस है उसको गवर्न करने के लिए हमारा जो पू-, पूरा जो एक गट्ठर है उसको हम कहते हैं कॉर्पोरेट लॉज या कंपनी लॉज। और उसमें जो सबसे मेन लॉ है, जो सबसे मेन कानून है, वो है हमारा कंपनीज एक्ट 2013। तो mainly basics of company law में हम जब पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो हम स्टार्ट क्या करते हैं, कंपनीज एक्ट 2013 पढ़ना, ठीक है। इससे जस्ट पहले जो लॉ था, क्योंकि ये तो नया लॉ है, इससे पहले जो कंपनीज को गवर्न करने के लिए लॉ था वो था, अ, कंपनीज एक्ट, अ, 1956, 1956। उसके बाद अब 2013 में ये लॉ आया है कंपनीज एक्ट 2013। चलिए हम समझना स्टार्ट करते हैं जर्नल मीनिंग ऑफ कंपनी से, ठीक है। अब देखिए, आप साथ साथ प्लीज़ नोट करते रहिएगा क्योंकि यहाँ पे आप सिर्फ मेरी आवाज़ सुन रहे हैं। देखिए, एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स दो तरह की होती हैं, मतलब जब कुछ लोग मिलके काम करते हैं तो एसोसिएशन ऑफ पर्सन बनी, ग्रुप ऑफ पर्सन जो कि, अ, मिलके जो है कोई काम कर रहे हैं। तो एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स इंडिया में उसकी जो लीगल बैकिंग है, अगर वो बिजनेस कर रहे हैं एसोसिएशन ऑफ पर्सन, तो वो दो तरह की होती हैं, इनकॉर्पोरेटेड और दूसरी है अनइनकॉर्पोरेटेड। साथ साथ प्लीज़ चार्ट बनाइएगा। अनइनकॉर्पोरेटेड एक होती है और एक होती है इनकॉर्पोरेटेड। Now incorporated का मतलब क्या होता है? देखिए, इनकॉर्पोरेटेड का मतलब होता है कि उसको, उसका जन्म, उस एंटिटी का जन्म, उस जो बिजनेस का जन्म है वो तभी होता है जब कहीं ना कहीं जब सरकार से बड़े सारे अप्रूवल्स लिए जाते हैं और सरकार फाइनली जब एक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे देती है, तब जाके जो है उस एंटिटी का जन्म होता है। जो कौन सी एंटिटी है? Incorporated. Incorporated association of persons एक ऐसा बिजनेस होता है जिसको कई लोग मिलके करते हैं, लेकिन उसका पहले जन्म करवाना होता है, एक तरह से उसका बर्थ हमें करवाना होता है लॉ की नज़रों में। और एक बार जब उसकी इनकॉर्पोरेशन कंप्लीट हो जाती है और सर्टिफिकेट मिल जाता है तो जाके वो जो एंटिटी है वो बिजनेस है, अपने आप में पर्सन माना जाता है लॉ की नज़रों में, और उसको हम बोलते हैं आर्टिफिशियल पर्सन, या दूसरे तरीके से बोल लो कि उसको हम बोलते हैं कि उस बिजनेस की सेपरेट लीगल एंटिटी है, ठीक है। तो ये आप फिक्स रखना कि हमने अभी क्या समझ लिया, एसोसिएशन ऑफ पर्सन दो तरह की होती है, इनकॉर्पोरेटेड और अनइनकॉर्पोरेटेड। इनकॉर्पोरेटेड मतलब ऐसे टाइप्स ऑफ बिजनेस जो कई लोग मिलके करते हैं, लेकिन उन बिजनेस को पहले उनका जन्म करवाना होता है हमें लॉ की नज़रों में। तो बहुत सारे अप्रूवल्स और बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स जब जमा होते हैं तो फाइनली उसके आखिर में सर्टिफिकेट मिलने पर उसका जन्म होता है, ठीक है, लॉ की नज़रों में। नाउ दूसरा है unincorporated. Unincorporated association of persons का मतलब होता है सिंपली इनकी इनकॉर्पोरेशन नहीं करनी होती, सिंपली कुछ लोग मिलके काम कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, और लेकिन उनको ऐसा नहीं कि उनको पहले इनकॉर्पोरेशन करानी है तभी वो काम कर सकते हैं शुरू। सिंपली वो अपना काम शुरू कर सकते हैं कभी भी। हाँ, बाद में अगर वो चाहें तो ये बात को नॉलेज जो है वो कहीं ना कहीं सरकार तक ला सकते हैं। कैसे? रजिस्ट्रेशन करा के। रजिस्ट्रेशन और इनकॉर्पोरेशन में फ़र्क ही होता है यही कि रजिस्ट्रेशन में आप ऑलरेडी कोई काम शुरू कर चुके हो, उसके बारे में सिंपली बताते हो किसको, सरकार को, अथॉरिटीज़ को, एडमिनिस्ट्रेशन को। लेकिन इनकॉर्पोरेशन का मतलब होता है कि आप वो काम तब तक शुरू ही नहीं कर सकते जब तक लॉ की नज़रों में उस एंटिटी का जन्म ना हो जाए, ठीक है। तो इसमें जो हमारा एग्जाम्पल होता है इनकॉर्पोरेटेड में, तो एग्जाम्पल होती है सारी कंपनियां, सारी कंपनियां पहले उनकी इनकॉर्पोरेशन होती है, यानी कि पहले बहुत सारे डॉक्यूमेंट वगैरह ये सब जो हमने बात की वो सब होता है, और उसके बाद वो इनकॉर्पोरेट सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिलने के बाद ही वो जो है एंटिटी काम करती है, ठीक है। कंपनीज इसी तरह से काम करती हैं। अभी हम बात करेंगे इस पर। और, और अनइनकॉर्पोरेटेड का एग्जाम्पल क्या होता है? अनइनकॉर्पोरेटेड का एग्जाम्पल है पार्टनरशिप फर्म, कोऑपरेटिव सोसाइटी भी कुछ कुछ सेंस में, कुछ कुछ सेंस में उसको इनकॉर्पोरेटेड माना जाता है कि उसकी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, लेकिन कई बहुत सारी जगह उसको सिंपली कलेक्शन ऑफ जो है बेसिकली मेंबर्स माना जाता है और उसकी अपनी कोई एंटिटी बहुत जगह नहीं मानी जाती, ठीक है। तो इस तरह से जो है कहीं ना कहीं आप समझ सकते हो, इसके दो एग्जाम्पल हैं। लेकिन सबसे बेस्ट एग्जाम्पल अनइनकॉर्पोरेटेड का क्या है? पार्टनरशिप फर्म, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे पार्टनर्स हैं, कम से कम दो हैं। एसोसिएशन का मतलब ये होता है कि मिलके काम करना, तो दो हैं, दो से ज़्यादा हैं, और वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करानी होती है, यानी कि सिंपली इंटीमेशन देनी होती है, और वो भी ऑप्शनल होती है रजिस्ट्रेशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, ठीक है। अब वापस से आओ किस पे, इन इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन ऑफ पर्सन, ठीक है। हमने इसमें बात कर ली कि जितनी भी इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स होती हैं इनकी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। अब इसको फर्दर और दो पार्ट में हम डिवाइड करते हैं, और एक होता है कि इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन ऑफ पर्सन Incorporated under company law, any company law, और दूसरी होती है incorporated association of persons incorporated under any other act, any other statute passed by legislature. ठीक है, अब ये क्या है, देखिए जितनी भी सारी कंपनीज हैं वो जो है गवर्न होती हैं company law से, तो उसको कहीं ना कहीं बीइंग में लाना, यानी कि उसका बर्थ करवाने का जो, जो पूरा गवर्निंग स्ट्रक्चर है, जो लॉ है, वो हमारा कंपनीज एक्ट 2013। सारी कंपनीज किस तरह से जन्म लेंगी, मतलब किस तरह से आप जो है अपना form of business company form में अगर करना चाहते हो तो उसका जन्म कैसे होगा, वो सारे प्रोविजंस लिखे हुए हैं कंपनीज एक्ट 2013 में। तो जो ओवरऑल जो भी हम बात करेंगे वैसे तो company law पढ़ते वक्त वो हम सारी कंपनीज की करेंगे, लेकिन हाँ कुछ और बॉडीज़ भी होती हैं जो उनका अपना एक स्पेशल एक्ट होता है पहले, यानी कि लेजिस्लेचर एक स्पेशल एक्ट पास करता है और उस एक्ट के तहत वो स्पेशल बॉडी बनाई जाती है और उनकी भी वो सारी फीचर्स होते हैं जो इनकॉर्पोरेटेड के होते हैं, यानी कि उनकी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, वो अपने नाम में कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो जाते हैं। उनको भी ख़त्म करने का जो है बेसिकली अपना एक अलग ही बहुत ही प्रॉपर बहुत ही डीप प्रोसीजर होता है। जैसे कंपनी को ख़त्म करने का बहुत डीप प्रोसीजर होता है वाइंडिंग अप का। तो यानी कि इनकॉर्पोरेटेड एक दूसरे तरह की भी होती हैं बॉडीज़, वो ऐसी बॉडीज़ होती है जो जिनके लिए अपना एक स्पेशल एक्ट पास हुआ है, जैसे एस बी आई एक्ट है, आर बी आई एक्ट है, आई कंपनी सेक्रेटरीज एक्ट है। तो इसके तहत बहुत सारी बॉडीज सेटअप की गई हैं। तो उन बॉडीज़ के लिए अपना एक एक्ट पहले पास हुआ था, उसके बाद ही उनको सेटअप किया गया। तो ये एक थोड़ी सी अलग तरह की बॉडीज़ हैं, इनको आप statutory corporation, statutory companies, statutory bodies भी बोल सकते हो। फॉर एग्जांपल आईसीएसआई एक स्टैट्यूटरी बॉडी, एक स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन है जो जिसके लिए कौन सा एक्ट पास किया गया था पहले लेजिस्लेचर द्वारा, कंपनी सेक्रेटरीज एक्ट 1980। ठीक है, तो we hope कि आपको समझ आ गया होगा एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स और पूरा जो एक तरह से आ, हमने कंपैरिजन भी कर ली बाकी फॉर्म ऑफ बिजनेस के साथ, और ओवरऑल जो एक जनरल मीनिंग ऑफ कंपनी है वो भी हमें समझ आ गया। ठीक है, अच्छा सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब क्या होता है वो हम आगे फीचर्स में अभी इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए अब हमें पता है कि कंपनीज एक्ट 2013 जो है गवर्न करेगा सारी कंपनीज को। और भी बहुत सारे लॉ होते हैं वैसे तो, बहुत सारे लेबर लॉज होते हैं और कैपिटल मार्केट लॉज होते हैं, ये सारे भी कंपनीज पे अट्रैक्ट होते हैं। लेकिन जो सबसे मेन और सबसे बेसिक लॉ है जिसको सबसे पहले कंप्लाई करना है यानी कि फॉलो करना है आपको, वो है हमारा कंपनीज एक्ट 2013। ठीक है, यहीं पे लिखा है कि कंपनी बनेगी कैसे, यहीं पे लिखा है कि कंपनी बंद कैसे होगी, ख़त्म कैसे होगी, और भी इसके बीच जो जो होगा, जो सारे मेन काम है उसको कैसे करना है वो भी जो है यहीं पे लिखा है। बहुत बड़ा एक्ट है वैसे तो, इसलिए बहुत सारे प्रोविजंस हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो लेट्स स्टार्ट. चलिए, तो सबसे पहले तो सेक्शन वन, एक बात समझिएगा, मैं आपको साथ साथ इस वीडियो में थोड़ा लंबा हो जाएगा शायद, लेकिन एक तरह से मैं आपको आ, हर वो चीज़ बताना चाह रहा हूँ जो किसी भी लॉ को पढ़ने के लिए हमें पता होना चाहिए। तो जनरली जो एक लॉ होता है उसको हम बोलते हैं एक्ट, या कभी कभी बोल देते हैं कोड, जो भी उसका नाम रखना चाहते हैं लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर वो बॉडी होती है हमारा इंडियन लीगल सिस्टम की जो लॉज बनाती है फाइनली, मतलब जो उनके आ, उनकी मतलब जो अथॉरिटी के अंदर जो लॉज बनते हैं, पास होते हैं।
तो लेजिस्लेचर ने जो कंपनीज एक्ट 2013 बनाया या कोई भी जो लॉ बनता है उसमें जो अलग अलग बातें होती हैं उनको हम बोलते हैं sections, section one, section two, section three. हाँ, और बहुत सारे लॉ ऐसे भी होते हैं जिसमें सेक्शन नहीं बोलते, आ, हम कुछ अलग बोल देते हैं, तो वो वो वाला लॉ खुद ही बता देता है। जैसे कभी-कभी कुछ लॉज में आर्टिकल्स बोला जाता है उसको, या रेगुलेशंस बोला जाता है कभी-कभी, लेकिन मेनली 95% जो है एक एक्ट के अंदर जितनी भी बातें होती हैं उनको हम बोलते हैं सेक्शंस, ठीक है, सेक्शंस। सेक्शन के अंदर जो और फर्दर नेस्टिंग करके फर्दर और जो बातें होती हैं वो होती है सब सेक्शंस, ठीक है। अभी हम इस पर दोबारा आएंगे वापस से, इस तरह से जो है चलता है, ठीक है, सेक्शन सब सेक्शन ऐसे करके, फिर क्लॉज सब क्लॉज ऐसे करके चलता है, ठीक है। एक छोटी सी बात और बताना चाह रहा हूँ कि हम लॉ पढ़ते क्यों हैं या लॉ क्या होता है। वो चीज़ अगर आप थ्रू आउट दिमाग में रखोगे तो आपको कोई भी लॉ पढ़ते वक्त जो है पता रहेगा कि ठीक है पर्पज़ ये है, मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि आप जब प्रोफेशनल एग्जाम्स के लिए पढ़ते हो या इस तरह के लॉज पढ़ते हो जो कि रोज़मर्रा में चेंज होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए पर्पज़ क्या है लॉ पढ़ने का। देखिए, लॉ पढ़ने का पर्पज़ होता है कि सोसाइटी, समाज, जहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरह के लोग मिलके काम करते हैं, रहते हैं, तो वहाँ पे सोसाइटी में कहीं ना कहीं अगर हम फ्री हैंड छोड़ दें और जो है कोई भी कुछ भी कर सकता है, तो कहीं ना कहीं लोग एक दूसरे का नुकसान भी कर सकते हैं, या कहीं ना कहीं इक्वालिटी ख़त्म हो जाए, कुछ लोगों को ज़्यादा फ़ायदा मिल जाए, कुछ को कम। इस चीज़ को रेगुलेट करने के लिए एक जो है कहीं ना कहीं एक डॉक्यूमेंटेशन करके जो है कुछ बातें लिखी जाती हैं, उस पूरे अम्ब्रेला को जिसके अंडर ये सारी बातें आती हैं, जिसके थ्रू हम हार्मनी, एक इक्वालिटी जो है कहीं ना कहीं प्रमोट करना चाहते हैं, सस्टेन करना चाहते हैं, मेंटेन करना चाहते हैं, उसको हम कहते हैं लॉ। तो लॉ आप इस तरह से समझिए कि लॉ अगर नहीं होता तो क्या नुकसान हो जाता, तो वो नुकसान को बचाने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, एक जो है रिटर्न सेट ऑफ रूल्स एक तरह से बना लेते हैं कि ठीक है सबको ये चीज़ फॉलो करनी है, ठीक है। तो ये होता है हमारा लॉ। कंपनीज एक्ट भी क्यों बना है? क्योंकि कंपनी फॉर्म में जो भी लोग बिजनेस करेंगे, एक तो वैसे ही इतना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स फॉर्म ऑफ बिजनेस है, क्योंकि अलग-अलग अनरिलेटेड लोग भी मिलके काम करते हैं यहाँ पे, तो इसलिए इस चीज़ को गवर्न करना बहुत ज़रूरी था। तो इसलिए कंपनीज एक्ट में एक एक जब भी आप सेक्शन पढ़ो ना, बार बार ये सोचो कि मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ क्योंकि कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस को मुझे रेगुलेट करवाना है। अगर कंपनीज एक्ट नहीं होता तो शायद मेरी पढ़ाई थोड़ी कम हो जाती, एक सब्जेक्ट कम हो जाता, लेकिन कहीं ना कहीं एक जो इतना बड़ा फॉर्म ऑफ बिजनेस है, जो बहुत सारे लोग, लोग जो है कंपनी फॉर्म में काम करते हैं, तो वो फिर कुछ भी करते, आखिर में जो है नुकसान किसका होता है, कंज्यूमर्स का, गवर्नमेंट का। इसलिए हम जो है कहीं ना कहीं कंपनीज एक्ट जो है पढ़ते हैं, ठीक, या कोई भी लॉ पढ़ते हैं, ठीक है। अब हम जो है थोड़ा सा मेरे ख्याल से टाइम वेस्ट ज़्यादा हो गया, लेकिन फिर भी मुझे लगा कि वो ज़रूरी थी बताना। खैर, अब हम बात करते हैं सेक्शन वन की।
सेक्शन वन, यहाँ पे कोई भी एक्ट का सेक्शन वन जनरली बताता है कि उस एक्ट को क्या बोला जाएगा, वो एक्ट कब एप्लीकेबल होगा, कहाँ का एप्लीकेबल होगा, तो ये सारी बातें बताता है। तो हम एक बार देखते हैं। सेक्शन वन में लिखा है कंपनीज एक्ट 2013 के कि हम इसको बोल सकते हैं कंपनीज एक्ट 2013। यहाँ लिखा वैसे ये है the act may be called, पर इस मे का मतलब शैली होता है क्योंकि और क्या नाम बोलेंगे, यही नाम बोला जाएगा, इसका नाम ये है। It extends to whole of India, पूरे इंडिया में जो है कहीं ना कहीं है अप्लाई हो सकता है, और यानी कि इसकी जुरिस्डिक्शन क्या है, पूरी इंडिया। ओके, तीसरी बात लिखी है कि आ, एक तरह से जो एक्ट के प्रोविजंस हैं वो सभी कंपनीज पे अप्लाई होंगे, और सभी कंपनीज यानी कि जो कि इस एक्ट या कोई भी प्रीवियस company law के तहत बनी है, इनकॉर्पोरेट हुई है, या insurance companies, banking companies, electricity companies, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती हो या फिर सप्लाई करती हो, या और भी कोई बॉडी जिसका अपना कोई एक स्पेशल एक्ट है, फिर भी उस पर ये कंपनीज एक्ट लग सकता है। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि अगर उसका जो स्पेशल एक्ट है, यानी कि या फिर जो है ये जो अलग अलग जो बॉडीज हमने बात की, इंश्योरेंस कंपनीज, बैंकिंग वगैरह, इनका अगर जो अपना एक्ट भी है इनके गवर्न करने के लिए, अगर वो कुछ और कह रहे हैं तो फिर वही माना जाएगा। यानी कि अगर कॉन्ट्रडिक्शन होती है जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता और हमें चॉइस करनी पड़ेगी, तो फिर आखिर में वही प्रिवेल करेगा जो इनके अपने एक्ट कहते हैं। लेकिन तब तक जब तक कॉन्ट्रडिक्शन नहीं आ रही है तब तक आपको सबको एक साथ लेके चलना है और कंपनीज एक्ट भी पूरी तरह कंप्लाई करना है। लास्ट में लिखा है कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट और भी कोई बॉडी कॉर्पोरेट, बॉडी कॉर्पोरेट यानी कि ऐसी एंटिटी जिसकी सेपरेट लीगल एंटिटी है, uh, मतलब उसको लॉ की नज़रों में अलग से एक आर्टिफिशियल पर्सन माना जाता है, uh, उसको हम बोलते हैं कि वो बॉडी कॉर्पोरेट है। तो अगर और भी फ्यूचर में कभी कोई बॉडी कॉर्पोरेट को नोटिफाई किया जाता है तो वो भी जो है गवर्न किससे होगी, कंपनीज एक्ट 2013 से। ये ओपन एंडेड पावर रखी है। एक बात और बहुत इंपॉर्टेंट बतानी है, आ, शायद आपको पता हो, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जो हमारा एक्ट होता है ना वो लेजिस्लेचर पास करता है और एक्ट में सारी बातें लिखी होती हैं वैसे तो, लेकिन एक्ट को सपोर्ट करने के लिए अलग से रूल्स बनते हैं, रेगुलेशंस बनती हैं। वो कौन बनाता है? वो लेजिस्लेचर खुद नहीं बनाता। लेजिस्लेचर क्या करता है, एक्ट में ही लिख देता है कि ये जो बातें हैं, ये गवर्नमेंट जो मिनिस्ट्रीज हैं गवर्नमेंट के अलग अलग, वो जो है यानी कि उस एक्ट को गवर्न करने वाली जो मिनिस्ट्री है या उसके जो सबॉर्डिनेट बॉडीज़ हैं वो जो है कहीं ना कहीं इसके लिए रूल्स और और भी जो डायरेक्शंस ऑर्डर्स वगैरह जो है बना सकते हैं। ये लेजिस्लेचर खुद ही एक्ट में लिख देता है। और ये क्यों किया जाता है? क्यों? क्योंकि एक्ट को अमेंड करना यानी कि चेंज करना का जो प्रोसेस है वो काफ़ी लंबा होता है जनरली, लेकिन जो सपोर्टिव जो रूल्स होते हैं उनको अमेंड जो है कहीं ना कहीं लेजिस्लेचर द्वारा नहीं किया जाता, एग्जीक्यूटिव द्वारा किया जाता है। यानी ऐसी बॉडीज़ जो कि बनाए हुए लॉज को अप्लाई करवाती हैं, एग्जीक्यूट करवाती हैं। तो ये बहुत सारी पावर हम गवर्नमेंट के हाथ में छोड़ देते हैं। गवर्नमेंट एग्जीक्यूटिव का पार्ट है जो लेजिस्लेचर द्वारा बनाए गए लॉज को अप्लाई करवाती है, इंप्लीमेंट करवाती है, तो उनके हाथ में छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे हम जितनी भी बातें करेंगे कंपनीज एक्ट में सेक्शंस वगैरह हैं, तो बड़ी जगह लिखा आएगा as may be prescribed. As may be prescribed का मतलब क्या है कि वो जो अलग से और जो सपोर्ट करने के लिए और जो बातें हैं वो रूल्स में लिखी हुई हैं, और रूल्स कौन बना रहा है? गवर्नमेंट खुद, एग्जीक्यूटिव बॉडी, ठीक है। और रूल्स को अमेंड करना बड़ा आसान है, सिंपली उनको ऑफिशियल गैजेट में किसी भी दिन वो चाहें तो सिंपली नोटिफिकेशन डालनी है और ऑटोमेटिकली जो नए रूल्स हैं वो एनफोर्स किए जा सकते हैं। और क्योंकि एक्ट में भी लिखा हुआ है कि रूल्स में जो भी चेंजेस आएंगे सारी चीज़ें रूल्स के हिसाब से होंगी, तो एक्ट को बार बार अमेंड नहीं करना, करने की ज़रूरत होगी। तो इसलिए कुल मिला के इसको बोलते हैं स्केलेटन अप्रोच, कि आप जो एक बेसिक स्ट्रक्चर बना दो एक्ट में और, और जो डायनेमिक चीज़ें हैं जो बार बार चेंज होंगी वो आप रूल्स में डाल दो और उसकी पावर जो है कहीं ना कहीं आप दे दो क्या कहाँ पे एक्ट में कि हाँ जो मिनिस्ट्री है, जो अलग अलग एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ हैं वो रूल्स बना के या और भी कोई जो है नोटिफिकेशन वगैरह ला के वो सपोर्ट करने के लिए मेन एक्ट को टाइम टू टाइम चेंजेस कर सकती हैं, ठीक है, ओके। अब हम बात करते हैं सेक्शन टू की। देखिए सेक्शन टू में जनरली होता है क्या, डेफिनेशंस। देखिए एक एक्ट में कई करीब हज़ार से ज़्यादा वर्ड्स जो है बार बार रिपीट होते हैं, जो बहुत की वर्ड्स होते हैं और वो बार बार रिपीट होने ही होने हैं, तो उनको डिफाइन करना शुरुआत में काफ़ी समझदारी भरा स्टेप है और इसलिए ये बहुत कॉमन सेंस की बातें हैं ऐसे तो सारी, लेकिन बस मैं आपको एक तरह से रिमाइंड करवा रहा हूँ कि हाँ ये क्यों होता होगा। तो सेक्शन टू जनरली शुरुआत शुरुआत में हम क्या करते हैं, बहुत सारे ऐसे कीवर्ड्स को डिफाइन कर देते हैं कि जब भी ये एक्ट में आएंगे तो अगर एक्ट में उस जगह अलग से कोई आ, मतलब ना दे रखा हो तो फिर ये जो सेक्शन टू में हम मतलब बता रहे हैं ना इसका, ये थ्रू आउट द एक्ट जो है चलेगा, ठीक है, ओके। और अगर हम अलग से कोई मतलब देना चाहते हैं तो हम वही लिख देंगे, ठीक है। तो सेक्शन टू में जर्नली डेफिनेशंस होते हैं, लेकिन मैं आ, आप इस तरह से समझिए कि आपको जर्नली वगैरह ये सब नहीं लेके चलना। आप जब भी कोई नया एक्ट पढ़ते हैं आपको सिंपली उस सेक्शंस की लिस्ट देखोगे जब, तो आपको पढ़ के ही पता लग जाएगा ना कि सेक्शन थ्री में है, सेक्शन फोर में है, सेक्शन टू में है। लेकिन हाँ नाइन्टी नाइन परसेंट जो है ऐसे कहते हैं कि सेक्शन टू में है, पर ये वही कह सकते हैं जिसने सारे लॉ पढ़ रखे हों। लेकिन मैं तो आपको यही कहूँगा कि हर एक्ट को आप पढ़ना स्टार्ट करो तो खुद ही जो एक बार खंगाल लो लिस्ट ऑफ सेक्शन से कि अच्छा डेफिनेशंस कहाँ पे हैं, ओके। सेक्शन टू में बड़ी सारी डेफिनेशंस हैं, लेकिन अभी हमारे लिए कौन सी सबसे काम की डेफिनेशन होगी? कंपनीज एक्ट में कंपनी वर्ड बार बार आएगा, तो इसलिए सबसे पहले हमारे लिए जो सबसे काम की डेफिनेशन है जो हमें पता होनी चाहिए, उसके बाद ही हम आगे जा सकते हैं, वो है कंपनी की डेफिनेशन। अब इसमें क्या है, ये कहाँ पे डिफाइन कर रखी है? ये डिफाइन कर रखी है section two clause twenty of the companies act 2013 में। अब मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको कहा था कि सेक्शन के बाद आता है सब सेक्शन, लेकिन यहाँ पे मैंने, आप ध्यान से सुनो, मैंने बोला कि सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी में डिफाइंड है कंपनी, जबकि मुझे बोलना क्या चाहिए था आपके हिसाब से सेक्शन टू सब सेक्शन टू ट्वेंटी में, लेकिन मैंने बोला इसलिए क्लॉज क्योंकि इस तरह से स्ट्रक्चर होता है लॉज में कि अगर आपका जो सेक्शन है वो जो भी बात कह रहा है उसको फर्दर आगे सपोर्ट करने के लिए जो भी बातें हैं अंदर जब आप लिखते हो सेक्शन के तो वो बन जाता है सब सेक्शन, यानी कि सेक्शन और उसके अंदर की बातें सब सेक्शन में लिखी जाती हैं, जो उस सेक्शन को ही डायरेक्टली सपोर्ट करती हैं, उस सेक्शन की बातों को ही आगे ले जाती हैं। लेकिन जब ऐसा नहीं होता और सिंपली सेक्शन की हेडिंग कुछ और है, अंदर आप कुछ और ही बोले जा रहे हो, तो यहाँ पे जब बिल्कुल अनरिलेटेड होता है काम, और यहाँ पे जब सेक्शन के अंदर जो बातें होती हैं वो सिंपली अपने आप के बारे में बता रही होती हैं और उनका सेक्शन की हेडिंग से ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं होता है, तब जाके हम सेक्शन के बाद बोलते हैं क्या, क्लॉज, और फिर डायरेक्टली मतलब साइकिल ऐसे चलती है, सेक्शन क्लॉज सब क्लॉज ऐसे चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये चीज़ रटने वाली हो ही नहीं सकती, आपको ये चीज़ जो है सर्कमस्टांसेस और लैंग्वेज को पढ़ के ही जो है पता लग सकती है कि अंदर की लिखी हुई बात क्या अपने आप को एक्सप्लेन कर रही है सिंपली, या फिर जो है सेक्शन की हेडिंग को फर्दर और आगे लेके जा रही है, ठीक है। तो लेकिन हाँ, ये पक्की बात है कि जो डेफिनेशन वाला जो सेक्शन होता है उसके अंदर क्या होती हैं डेफिनेशंस, हर डेफिनेशन अपने आप के बारे में बता रही होती है, आपस में उनका कोई रिलेशन नहीं होता। अब हम पहली डेफिनेशन पढ़ रहे हैं सपोज कंपनी की, फिर थोड़े दिनों बाद कोई और वीडियो में पढ़ेंगे प्रोस्पेक्टस की, तो है तो सारे ये सेक्शन टू में ही, लेकिन ये अपने बारे में बता रही हैं सिंपली, और कोई सेक्शन टू की जो हेडिंग है डेफिनेशन उसको फर्दर कोई एक्सप्लेन नहीं कर रही है। इसलिए हम यहाँ पे जो है स्ट्रक्चर फॉलो करते हैं सेक्शन क्लॉज सब क्लॉज ऐसे करके। चलिए हम स्टार्ट करते हैं सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी of the companies act 2013, जिसमें हम बात करते हैं कंपनी की डेफिनेशन, जो कि कहती है, लिखा है company means a company formed and registered under this act, यानी कि companies act 2013 और any of the previous company law. बहुत कुछ कवर कर रखा है यहाँ पे, जल्दी से समझते हैं। देखिए, कंपनी मीन्स अ कंपनी, पहली बात तो यहाँ पे डिफाइन किसको किया जा रहा है, कंपनी को। तो जो पहले हमने यहाँ बोला ना कंपनी मीन्स अ कंपनी, जो पहला जो कंपनी बोला है ये तो वर्ड है जिसको हम डिफाइन कर रहे हैं, लेकिन मीन्स आ कंपनी जो बाद में हमने कंपनी बोला है यहाँ पे, यहाँ पे जो है इसका जनरल मतलब लेना है। क्यों? क्योंकि आप ऐसे तो कर नहीं सकते कि ए मीन्स ए, तो ए मीन्स ए, तो यहाँ पे हमने जब बोला ए, इसको हम डिफाइन कर रहे हैं, मीन्स ए का मतलब बाद में जो हमने ए बोला इसका मतलब ये कि ए का जो जनरल मतलब है ना वही है ए, ठीक है। तो अगर डेफिनेशन इतनी होती कि कंपनी मीन्स अ कंपनी, तो इसका हम ये मतलब देते कि कंपनी का जो जनरल मतलब होता है, डिक्शनरी मीनिंग जो होता है, वही जो है हमें मानना है companies act 2013 में भी, ये तो बात वही हो जाती। लेकिन हमने आगे रुके नहीं, हम आगे और बोला, क्या बोला, company means a company formed and registered, formed and registered under this act. अब फॉर्म्ड एंड रजिस्टर्ड, यहाँ पर रजिस्टर्ड का मतलब क्या है, हमने शुरुआत में बात की थी कि कंपनी की रजिस्ट्रेशन नहीं होती, इनकॉर्पोरेशन होती है, तो यहाँ पे इसकी इंटरप्रिटेशन ली जाएगी कि formed and incorporated under this act, यानी कि companies act 2013, यानी कि सिर्फ वही कंपनीज जो कंपनीज एक्ट 2013 के प्रोसीजर के हिसाब से इनकॉर्पोरेट हुई हैं, उनका जन्म हुआ है, उन्हीं कंपनीज को हम क्या लेंगे यहाँ पे, कंपनी। ठीक है, वही कंपनी को जो हम रेगुलेट करेंगे कंपनीज एक्ट 2013 से। लेकिन और any of the previous company law, ये जो एक्सप्रेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि देखो बहुत सारी कंपनीज जो है इनकॉर्पोरेट हो चुकी हैं 2013 एक्ट जब से आया है, लेकिन सारी कंपनीज तब की नहीं है। सारी कम-, बहुत सारी कंपनीज ऐसी भी हैं जो पहले इनकॉर्पोरेट हुई थी। तो अगर हम कहीं ना कहीं ये बोलते थे कि पिछला एक्ट तो खत्म हो गया, लेकिन जो पिछले एक्ट के तहत बनी थी कंपनियां उनको रेगुलेट कौन करेगा? तो अगर हम यहाँ पे ये ना लिखते तो फिर वो कंपनीज तो कहीं ना कहीं कहीं पे आती ही नहीं। तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया कि वो कंपनी भी जो बनी थी पिछले एक्टों के द्वारा, जो पिछले कंपनीज एक्ट थे उनके द्वारा बनी हुई थी, उनके तहत बनी थी, उनको भी हम रेगुलेट किससे करेंगे, कंपनीज एक्ट 2013 से। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो एक बात समझो, अगर आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ से होते हुए जो है आप यहाँ तक आए हो तो एक बात समझ लेना, इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ने का जो तरीका होता है और जो लॉ के सब्जेक्ट्स को पढ़ने का तरीका होता है वो थोड़ा अलग होता है। यहाँ पे हमें थोड़ा सा जो है ज़्यादा बारीकी से देखना होता है कि अगर कोई शब्द यूज़ किया गया है तो वो क्यों यूज़ किया गया, अगर वो नहीं होता तो क्या हो जाता। ठीक है, तो ये धीरे धीरे आप जो है खुद ही जो है इस चीज़ को अप्रिशिएट करोगे आगे। ओके, अब हम, अ, जो कंपनी की डेफिनेशन है वो तो हम कंप्लीट कर चुके हैं, उसके बाद जो जनरल मीनिंग है कंपनी का वो डिस्कस कर चुके हैं। अब हम फटाफट, क्योंकि डिस्कशन बहुत हो चुकी है, तो कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि फीचर्स ऑफ कंपनी अब हम जल्दी कवर कर लेते हैं। ठीक है, पहला है सेपरेट लीगल एंटिटी, ये हम बात कर चुके हैं, ये मैं उस चीज़ को और ज़्यादा आगे खींच नहीं रहा, लेकिन बस यही है कि सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब होता है जो कंपनी है उसको लॉ की नज़रों में अपने आप पे एक पर्सन माना जाता है, लेकिन वो नेचुरल पर्सन तो है नहीं, तो इसलिए वो उसको हम बोलते हैं आर्टिफिशियल पर्सन या बॉडी कॉर्पोरेट भी बोल सकते हैं। जितने भी एंटिटीज़ जिनकी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है उनको बॉडी कॉर्पोरेट भी बोल सकते हैं, आर्टिफिशियल पर्सन भी बोल सकते हैं। ठीक है, सेपरेट लीगल एंटिटी का मतलब क्या होता है कि ये अपने नाम पे सारे काम कर सकती है, अपने नाम पे प्रॉपर्टी होल्ड कर सकती है, अपने नाम से केस कर सकती है, कोई और भी इसके खिलाफ केस कर सकता है। ये बहुत सारी मतलब बातें होती हैं कि ओवरऑल इसको जो है हमें, अ, पर्सन ही मानना है। दूसरा है परपेचुअल सक्सेशन। परपेचुअल सक्सेशन का मतलब है कि कंपनी ऐसी एंटिटी नहीं होती है जिसमें एक बंदा मर गया जो मेंबर था या जो डायरेक्टर था, अभी हम बात करेंगे डायरेक्टर क्या होते हैं, तो कंपनी बंद हो जाएगी, अगले दिन से काम नहीं होगा ना। सोल प्रोप्राइटरशिप में, पार्टनरशिप में ऐसा फिर भी हो सकता है कि एक बंदा चला गया, मर गया, पागल हो गया, तो जो है हम जो है काम रोक के बैठ गए, लेकिन कंपनी में ऐसा नहीं होता। देखिए कंपनी जो फॉर्म ऑफ बिजनेस है ना, वो लाया इसलिए गया क्योंकि यहाँ पे प्रोफेशनलिज्म फॉलो होता है, the show must go on, यहाँ पे ये चीज़ चलती है और बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से काम होता है। ये चीज़ आप अप्रिशिएट भी करोगे जैसे जैसे हम आगे जाएंगे पढ़ेंगे।
तो ये चीज़ समझिएगा कि परपेचुअल सक्सेशन होती है यहाँ पे। इसका मतलब सिंपली ये होता है कि क्योंकि कंपनी की सेपरेट लीगल एंटिटी है तो कंपनी को हम जब अलग से ही पर्सन मान मान रहे हैं तो जो इसके अंडर जो इसका पार्ट है, चाहे डायरेक्टर की हैसियत से या मेंबर की हैसियत से, वो जितने भी लोग हैं उनको कुछ भी होता रहे, जब हम कंपनी को पर्सन मान ही चुके हैं तो जब तक कंपनी को कुछ नहीं होगा तब तक अंदर के लोग आए या जाएं हमें क्या मतलब है। तो इसलिए जनरली हम जो है ऐसे बोल देते हैं कि कंपनी जो है हमेशा रहती है। हालांकि इसका मतलब ये होता है कि कंपनी को जब तक लीगल प्रोसेस को फॉलो करते हुए ख़त्म ना किया जाए तब तक वो हमेशा रहती है, ठीक है। लीगल प्रोसेस को हम बोलते हैं वाइंडिंग अप प्रोसेस। और लास्ट में डिसोल्यूशन ऑर्डर जब पास हो जाता है तो वो उसके बाद हम कहते हैं कि कंपनी अब ख़त्म हो गई, ठीक है, लेकिन तब तक रहती है। कंपनी के सारे मेंबर्स मर गए तो भी क्या कंपनी रहेगी? हाँ रहेगी। बहुत सिंपल सी बात है कि कंपनी की अपनी आइडेंटिटी है, एंटिटी है, पहचान है, उसके अंदर के जो लोग हैं जो उसका पार्ट हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, उससे कंपनी की आइडेंटिटी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। तीसरा है कॉमन सील। कॉमन सील देखिए, क्योंकि नेचुरल पर्सन्स तो अपने जो है उनके खुद साइन होते हैं, अंगूठा लगा देते हैं, और भी मतलब तरीके से अपनी जो है मतलब निशान छोड़ने वाली बात है कि वो साइन कर रहे हैं, लेकिन कंपनी ऐसा कैसे करेगी? तो एक बात ध्यान रखिएगा, जो ओवरऑल बात है कि जब भी आर्टिफिशियल पर्सन होता है ना तो बड़ी सारी कुछ प्रैक्टिकल दिक्कतें आती हैं, क्योंकि वो आर्टिफिशियल पर्सन है, वो सिंपली जो हमारी माइंड की क्रिएशन है, लॉ की क्रिएशन है, तो इसलिए वो बहुत सारे काम तो ऐसे करेगी नहीं जो नेचुरल पर्सन करते हैं, शादी तो करेगी नहीं वो, तो वो साइन तो कर नहीं सकती। तो बड़े सारे कंसेप्ट सिर्फ इसलिए आते हैं क्योंकि कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन है। कॉमन सील बेसिकली क्या होता है, कंपनी के साइन। कंपनी को जब बेसिकली अपने अथॉरिटी के अंडर कोई चीज़ पास करनी होती है, कोई चीज़ साइन करनी होती है, तो कंपनी की एक कॉमन सील है उसको लगाया जाता है, ठीक है, और एज गुड एज माना जाता है कि कंपनी ने साइन कर दिए। कॉमन सील लेकिन ऑप्शनल है, आ, अगर है तो अच्छी बात है, लेकिन बाद में शुरुआत में इसको मैंडेटरी करा गया था कि हर कंपनी की होगी, लेकिन 2015 अमेंडमेंट एक्ट आया था तो उसमें चेंजेस करके, अमेंडमेंट यानी कि चेंजेस करके जो है आ, उसको ऑप्शनल कर दिया था, तो एक तरह से ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस जो है बढ़ाने के लिए शायद। तो उसके बाद से जो हमने ये कह दिया कि ठीक है, अगर कॉमन सील नहीं है तो फिर जो है डायरेक्टर साइन कर सकते हैं कंपनी के बिहाफ पे, जो ऑथराइज डायरेक्टर्स हैं। तो खैर, लेकिन ये भी एक फीचर है कंपनी की, कॉमन सील होती है, उसके अपने वैसे साइन नहीं होते जो नेचुरल पर्सन के साइन होते हैं। फोर्थ है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स। अगर आप कंपनी में हिस्सेदारी चाहते हो, कंपनी के ओनर बनना चाहते हो, तो आपको कंपनी के शेयर्स खरीदने होते हैं। अगर कंपनी हैविंग शेयर कैपिटल है, 99% जो कंपनीज है हैविंग शेयर कैपिटल ही होती हैं, यानी जिसमें टोटल कैपिटल जो है छोटी छोटी बिट्स में, पीसेस में डिवाइडेड होती है, जिसको हम शेयर्स कहते हैं, और शेयर्स जिसके पास होंगे उसके पास उतनी ओनरशिप होगी उस कंपनी में। तो अगर कोई चाहे तो वो अपने शेयर्स बेच सकता है और कोई और फिर उस कंपनी का जो है ओनर या मेंबर बोल लो वो बन जाएगा, ठीक है। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि दो तरह की कंपनी होती है मेनली लीगल सेंस में, प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी। प्राइवेट कंपनी एक थोड़ा सा प्राइवेट अफेयर होता है, घर के ही लोग होते हैं, तो वहाँ पे जो बोर्ड है, जो डायरेक्टर्स हैं, अगर वो चाहें तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं इस चीज़ पे कि ऐसा बोल सकते हैं कि ठीक है आप सिर्फ इन्हीं को बेचोगे या इन्हीं को पहले ऑफ़र दोगे, तो इस तरह की चीज़ें जो है कहीं ना कहीं रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती हैं प्राइवेट कंपनी के केस में, ठीक है। पब्लिक कंपनी में तो फ्रीली ट्रांसफरेबल है शेयर्स, जब भी बंदा चाहे बेच सकता है, या तो फिजिकली बेच दे किसी को जो है पकड़ के कि ठीक है तू मेरे शेयर्स खरीद ले और वो बंदा पैसे दे देगा, ले लेगा, और या फिर ये भी हो सकता है कि स्टॉक मार्केट जहाँ पे सिक्योरिटीज़ यानी कि शेयर्स, वेंचर्स, इनका आदान प्रदान चलता है आसानी से, वहाँ उसके थ्रू भी जो है कहीं ना कहीं आप करा सकते हो अगर कंपनी की सिक्योरिटीज़ जो है लिस्टेड हैं, अगर वो लिस्टेड कंपनी है तो। पांचवा है separation of ownership from management. देखिए यहाँ पे जनरली होता है ये कि जो ओनर्स हैं वो तो फैले हुए हैं देश भर में, दुनिया भर में, तो वो रोज़ तो आ नहीं सकते कंपनी को मैनेज करने। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे जो मेंबर्स हैं वो इस प्रैक्टिकल डिफिकल्टी को दूर करने के लिए कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस में देखा जाता है कि वहाँ पे बहुत सारे लोग अपॉइंट किए जाते हैं जिनको हम बोलते हैं डायरेक्टर, जो डे टू डे में मैनेज करेंगे बिजनेस को और कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस को, उनको बोलते हैं डायरेक्टर। ये जो डायरेक्टर्स की कलेक्शन होती है उसको हम बोलते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है। डायरेक्टर दो तरह के होते हैं, लेकिन वो चीज़ हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। ओके, सेपरेट प्रॉपर्टी, कंपनी की जो प्रॉपर्टी होती है कंपनी के नाम पे होती है, कंपनी के नाम पे ही ट्रांसफ़र होती है। कंपनी भी अगर आगे ट्रांसफ़र करना चाहती है तो बोला यही जाता है कि कंपनी ने ट्रांसफ़र किया, भले ही जो सारी फॉर्मेलिटीज़ हैं वो कौन पूरी कर रहे हैं, जो पीछे नेचुरल पर्सन हैं यानी कि डायरेक्टर्स, ठीक है। ओके, अब हम बात करते हैं advantages and disadvantages of company की। फटाफट बात करते हैं। पहले एडवांटेजेस ले लेते हैं। पहले सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, तो इस चीज़ को आप धीरे धीरे कहीं ना कहीं महसूस कर पाओगे कि इसका फ़ायदा होता है बहुत, और गलत तरीके से भी फ़ायदा हो सकता है या फिर जो है सच्चे फ़ायदे भी हो सकते हैं। फ़ायदे क्या हैं उस चीज़ को जो है हम आगे ही जो है बात करेंगे टाइम टू टाइम, लेकिन हाँ सेपरेट लीगल एंटिटी का फ़ायदा होता है, बहुत फ़ायदे हैं। दूसरा है लिमिटेड लाइबिलिटी। क्या होता है लिमिटेड, बहुत सारे जो जो पिछले फॉर्म ऑफ बिजनेस है ना, सोल प्रोप्राइटर, पार्टनरशिप, वहाँ पे क्या होता है कि जो बंदा ओनर होता है उसका बेचारे का अपना घर बार सब कुछ जो है दाव पे लगा होता है। अगर कुछ भी गलत गया तो फिर उसका अपना घर बार, पर्सनल असेट्स भी जो है दाव पे लग जाते हैं और बहुत मतलब जो है दिक्कतें होती हैं। उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए जब भी कोई नया फॉर्म ऑफ बिजनेस इंट्रोड्यूस किया जाता है तो पिछले से तो बेहतर ही होना चाहिए। तो इसलिए यहाँ पे ये रखा गया है कि जो लाइबिलिटी है वो लिमिटेड रहती है उतने तक ही जितने के आपने शेयर्स खरीद रखे हैं। अगर जितने के आपने शेयर्स ले रखे हैं उतना अगर आपने अमाउंट दे दिया तो फिर जो है उसके बाद आपको कुछ नहीं देना और आपका मैक्सिमम उतना ही डूबेगा, उसके अलावा कुछ नहीं डूबेगा, ठीक है। परपेचुअल सक्सेशन, कंपनी जो है हमेशा रहेगी।
ये बेसिकली सेपरेट लीगल एंटिटी का ही फ़ायदा है कि कंपनी जब तक उसकी एक्चुअली हम वाइंडिंग अपना करा दें लीगल प्रोसेस से, तब तक जो है वो हमेशा रहती है। और इसलिए जो है सेपरेट लीगल एंटिटी का फ़ायदा होता है कि कोई आए जाए हमें फ़र्क नहीं पड़ता, बिजनेस चलता रहता है। Separate property, capacity to sue, sue करना मतलब केस करना, किसी के खिलाफ स्यू करना मतलब केस करना। तो ये सारे जो है फ़ायदे हैं। अच्छा, डिसएडवांटेजेस क्या हैं? फॉर्मेलिटीज़ बहुत होती हैं। सोल प्रोप्राइटर में क्या है, आप आज शुरू करो कल ख़त्म करो, किसी को कुछ नहीं पड़ी। आप अपने बिजनेस में आग लगाओ, खेलो कूदो, कुछ भी करो, वहाँ पे हमें किसी को कुछ नहीं पड़ा होता है कि सोल प्रोप्राइटर कर क्या रहा है, एक छोटी सी दुकान खोल के अपना काम करे जा रहा है, ठीक है करने दो। लेकिन कहीं ना कहीं बिजनेस जब कंपनी फॉर्म में होता है तो बहुत फॉर्मेलिटीज़ होती हैं। सबसे बड़ी फॉर्मेलिटी यही है कि आप कंपनी फॉर्म कंपनी को बना ही नहीं सकते जब तक आप पचास तरह के डॉक्यूमेंट जमा नहीं करा देते। तो बहुत सारे प्रोफेशनल की मदद लेनी पड़ती है, खासकर प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरी या प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो बहुत फॉर्मेलिटीज़ और खर्चे बड़े ज़्यादा होते हैं। दूसरा है कॉर्पोरेट डिस्क्लोजर्स। जैसे जैसे कंपनी बड़ी होती जाती है वैसे वैसे उसको डिस्क्लोजर जो है, जो उसको सरकार को करने हैं, एमसीए को करने हैं, वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो ये भी जो है मतलब काफ़ी खिटपिट का काम हो जाता है। फिर फिर वही दोबारा प्रोफेशनल रखो, उसको फीस दो टाइम टू टाइम, मतलब बहुत दिक्कतें होती हैं इसमें। तो छोटी सी कंपनी है, टर्नओवर इतना है नहीं, प्रॉफिट तो बहुत ही कम है, तो उस ऐसी कंपनी को बड़ी दिक्कत होती है शुरुआत में, क्योंकि खर्चे बड़े सारे होते हैं कंप्लाइंसेस के। ऐसे करके बहुत सारे डिसएडवांटेजेस हैं। अब ये देखो, प्रैक्टिकली बात करो, कितने भी पॉइंट्स बना लो, अगर आपको कुछ एडवांटेजेस का फ़ायदा उठाना है तो आपको डिसएडवांटेजेस फेस करनी ही पड़ेंगी। उसको आपको सामंजस्य यानी कि बैलेंस जो है, हारमोनी बना के ही आगे चलना पड़ेगा, ठीक है। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होती है कंपनी से, ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं हम कि वो जो है प्रोवाइड करे सोसाइटी को कुछ, मतलब जो भी वो कमा रही है तो वापस से जो है कुछ ना कुछ वो प्रोवाइड करे। जो वाइंडिंग अप का प्रोसीजर है वो बहुत लंबा होता है, मतलब एक्चुअली कंपनी को बनाना आसान है, दो दिन में बन जाती है कंपनी, लेकिन बंद करना कंपनी को जो है मतलब बहुत लंबा काम हो जाता है। अगर बहुत बहुत सारे अप्रूवल लेने होते हैं, बहुत टाइम लग जाता है, एक महीना, दो महीना, कभी कभी साल। तो जो है ये होता है डिसएडवांटेजेस। उसके अलावा टैक्स बर्डन भी जो है थोड़ा सा ज़्यादा होता है कंपनी पे, तो वो चीज़ जो है, लेकिन हाँ time to time tax burden कम होता जा रहा है अब। पिछले एक साल में बहुत टैक्स बर्डन कम हुआ है कंपनी पे से, लेकिन हाँ फिर भी अभी भी काफ़ी है। चलिए अब हम बात करते हैं कि कंपनी सिटीज़न है कि नहीं। बहुत सारे सवाल उठते हैं कि सिटीज़न जो होता है ना, जो देश का सिटीज़न माना जाता है, सिटीज़न है कि नहीं, वो पता लगता है कि अगर आपका कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा होता है प्रोविजंस, उसके हिसाब से आप सिटीज़न हो तो आपको भी फिर जो है सिटीज़न माना जाएगा कंपनी को। लेकिन एक बात समझिए, कई सारे केसेस ऐसे हुए हैं जहाँ पे कंपनी अड़ गई कि नहीं हमें भी सिटीज़न मानो। एक बात समझना कि सिटीज़न क्यों चाहती है कंपनी कि उसको माना जाए।
क्यों? क्योंकि सिटीजन्स को बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं, कुछ कंसेशंस मिलते होंगे। तो मैंने तो पूरा कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा नहीं है, लेकिन अगर टाइम टू टाइम इतने केसेस हुए हैं, इतने डिसाइडेड केस लॉज हैं जिसमें ये डिसाइड किया गया है सिंपली इतनी सी बात कि कंपनी सिटीज़न नहीं है, चाहे कंपनी कितना भी रो पीट ले, तो यानी कि कहीं ना कहीं फ़ायदा होता अगर कंपनी को भी सिटीज़न मान लेते। लेकिन हमारा देश का कॉन्स्टिट्यूशन इस तरह से लिखा गया है, सिटीजनशिप एक्ट 1955, ये दोनों सोर्स हैं पता करने के कि आप सिटीज़न हो कि नहीं। तो ये दोनों ही सोर्स में क्लियरली लिखा हुआ है कि कंपनी सिटीज़न नहीं है और एक सिटीज़न वही हो सकता है जो एक नेचुरल पर्सन हो, पहली बात तो। तो कंपनी तो आर्टिफिशियल पर्सन है। तो कुल मिला के इसका आंसर तो जो है नो है कि कंपनी सिटीज़न है कि नहीं। और चाहे बहुत सारे केसेस में जो इस तरह का तर्क भी दिया गया कि कंपनी के सारे डायरेक्टर्स जो हैं वो सिटीज़न हैं तो कंपनी को भी मान लो, कंपनी के सारे शेयर होल्डर भी सिटीज़न हैं तो कंपनी को भी मान लो। तो लेकिन जो है कहीं ना कहीं इस तरह की बातें जो है सिरे से नकार दी गई, इग्नोर किया गया इस तरह की बातों को, उल्टा जवाब दिया गया कि ऐसे अगर हम मानने लग गए फिर तो डायरेक्टर शादीशुदा हैं, कंपनी को भी शादीशुदा मान लो, डायरेक्टर के बच्चे हैं, कंपनी के बच्चे मान लो। इस तरह की चीज़ जो है हम कहीं ना कहीं बढ़ावा नहीं दे सकते। लॉ को आप इस तरह समझिए कि लॉ लॉजिक पे चलता है और जो चीज़ हम नहीं मान सकते उस चीज़ को कोई भी और दलीलों के थ्रू भी जो है हम नहीं मान सकते, ठीक है। इमोशंस थोड़ा सा जो है हमें बैक सीट पे रखने होते हैं लॉ को इंटरप्रेट करते वक्त, ठीक है। और जुडिशरी का काम ही क्या है, लॉजिकल तरीके से, अनबायस्ड तरीके से जो लॉ बनाया गया है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको इंटरप्रेट करना, वो बदल थोड़ी सकती है अपने हिसाब से, ठीक है। तो कुल मिला के हमने पढ़ लिया कि कंपनी सिटीज़न है कि नहीं। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, अगर कंपनी को सिटीज़न ना मानने की वजह से अगर कंपनी के शेयर होल्डर्स का नुकसान हो रहा है तो वो नुकसान प्रिवेंट करने के लिए कुछ कुछ केसेस में हम कंपनी को वो राइट्स दे सकते हैं जो सिटीज़न को मिलते हैं, लेकिन बहुत ही लिमिटेड एक्सटेंट। और वो भी सिर्फ इसलिए, बेसिकली पर्पस क्या है कि जो शेयर होल्डर्स हैं जो कि खुद सिटीजन्स हैं उनका नुकसान ना हो, ठीक है। तो इस तरह से जो जैसे राइट टू इक्वालिटी, बहुत सारे ऐसे जो है मतलब केसेस में कंपनी को जो है सिटीज़न माना गया भी है, जहाँ पे लगता है कि अगर नहीं मानेंगे तो कंपनी के शेयर होल्डर्स को लगेगा कि इक्वालिटी प्रमोट नहीं हो रही। तो खैर ये हो गया हमारा कंपनी सिटीज़न है कि नहीं, इस पे चर्चा। अब हम फटाफट बात करते हैं। देखिए हमने शुरुआत में काफ़ी टाइम लगाया, अब जल्दी जल्दी बात करनी है। अब एक बार जो है कंपनी और पार्टनरशिप फर्म में डिफरेंस बिटवीन देख लेते हैं। तो पहली बात तो कंपनी की इनकॉर्पोरेशन होती है, पार्टनरशिप फर्म की रजिस्ट्रेशन। कंपनी की सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, पार्टनरशिप फर्म की नहीं होती। और कंपनी जो है वो परपेचुअल सक्सेशन एंजॉय करती है, पर पार्टनरशिप फर्म ऐसा नहीं है। अगर इवन एक भी पार्टनर चला जाता है, रिटायर हो जाता है, डेथ हो जाती है, आप पढ़ते होगे इलेवन ट्वेल्थ की अकाउंटिंग में, तो रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म होता है और दोबारा से नए सिरे से पार्टनरशिप डीड बनती है, सब कुछ मतलब दोबारा से होता है, ठीक है। तो वहाँ पर मतलब इतना स्मूथली नहीं चलता, काफ़ी फिर जो है फॉर्मेलिटीज़ करनी होती हैं पार्टनरशिप फर्म के केस में।
उसके बाद है कि ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर बड़ा फ्रीली हो जाता है कंपनी में, और लेकिन पार्टनरशिप फर्म में ऐसा नहीं होता। ये नहीं कि आप कल उठ के ये बोल दो कि मैं जा रहा हूँ और मेरा बेटा पार्टनर है या फिर मेरा भाई पार्टनर है ना, वहाँ पे कोई भी चीज़ जो है कोई पत्ता नहीं हिल सकता जब तक सारे पार्टनर्स उस चीज़ को हाँ ना कर दें, ठीक है। तो ये चीज़ है कि वहाँ पे ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर फ्रीली ऐसे है नहीं। अच्छा, कंपनी को क्या ओनर्स जनरली मैनेज करते हैं, अलग से प्रोफेशनल्स अपॉइंट किए जाते हैं, अलग से प्रोफेशनल्स आते हैं जिनको हम डायरेक्टर्स बोलते हैं। लेकिन पार्टनरशिप फर्म में जो पार्टनर्स हैं वही मैनेजमेंट का पार्ट होते हैं, रख वो भी सकते हैं अलग से, लेकिन जनरली ये देखा गया है कि जो पार्टनर्स हैं वही मैनेज करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अच्छा, हम फटाफट बात कर लेते हैं एलएलपी, पार्टनरशिप और कंपनी का डिफरेंस बिटवीन। तो ये चीज़ जो है, खैर हमने एलएलपी की इतनी बात की नहीं है, लेकिन फिर भी एलएलपी एक ऐसा फॉर्म ऑफ बिजनेस है, ये भी फॉर्म ऑफ बिजनेस है। इसके लिए अपना एक एक्ट भी है इसका, एलएलपी एक्ट 2008, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप इसकी फुल फॉर्म है। इसमें क्या किया, पार्टनरशिप फर्म के बेनिफिट्स, उसके एडवांटेजेस और कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस के एडवांटेजेस, इन दोनों को लिया और जो डिसएडवांटेज है उसको पीछे किया और एक नया फॉर्म ऑफ बिजनेस बनाया एलएलपी। इसका बेसिकली जो हमने फ़ायदा उठाया है कंपनी से, वो यही उठाया है कि कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस में जैसे लिमिटेड लाइबिलिटी होती है और सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, ये दोनों फ़ायदे सबसे पहले हमने उठाए और ये दोनों चीज़ें हमने जो है डाली एलएलपी फॉर्म ऑफ बिजनेस में। और अगली चीज़ ये डाली कि जनरली जो पार्टनरशिप फर्म में क्या होता है कि जो लोग होते हैं पार्टनर्स वही मैनेज करते हैं, तो यहाँ पे भी जो यही चीज़ है कि एलएलपी में जो पार्टनर्स हैं वही जो है मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। एक बात और है, एलएलपी में concept of mutual agency follow नहीं होता, ये बड़ा खतरनाक है। पार्टनरशिप फर्म में क्या होता है, एक पार्टनर भी गलती कर दे तो बाकी सारे पार्टनर्स, क्योंकि एजेंट प्रिंसिपल माने जाते हैं एक दूसरे के सारे पार्टनर्स, तो कोई भी बंदा गलती करता था जब, तो बाकी सारे पार्टनर्स भी लायबल होते थे, उन पे भी जो है इंक्वायरी चलेगी और कोई सूट करेगा तो सारे पार्टनर्स पे होगा, तो वो बड़ी दिक्कत वाली बात थी। लेकिन यहाँ पे क्योंकि एलएलपी की सेपरेट लीगल एंटिटी होती है तो उसके अंदर के जो, जो पार्टनर्स हैं उन पे इंडिविजुअली इस तरह से बेस रिपेयर की कोई भी लाइबिलिटी नहीं आएगी, ठीक है। ये बहुत बड़ा फ़ायदा है। मैं इंटेंशनली अभी जो है डिस्कस करना नहीं चाह रहा एलएलपी कंपनी और पार्टनरशिप फर्म का डिफरेंस बिटवीन, क्योंकि अभी आप शायद इतना अप्रिशिएट करो ना, लेकिन फिर भी कि आप इस चीज़ को रीड कर सकते हो जहाँ से भी आप पढ़ो, और अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो किसी पॉइंट में तो आप वो हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और कुल मिला के एलएलपी है क्या वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अगला टॉपिक है, क्या जो एक्सपीरियंस है शेयर होल्डर्स का वो एक्सपीरियंस ऑफ कंपनी माना जा सकता है कि नहीं? तो ये बड़ा सीधा सा इसका जवाब है नो। क्यों? अगर सपोज मेरा भाई बड़ा अच्छा दौड़ता है, तो क्योंकि मैं उसका भाई हूँ तो क्या मैं भी बहुत अच्छा दौड़ता हूँ? नहीं। जो उसका एक्सपीरियंस है, जो उसकी स्किल्स हैं, वो मेरे में अंदर थोड़ी आ जाएंगी अपने आप। तो और क्योंकि कंपनी को आप अलग पर्सन मान रहे हो, कंपनी के जो मेंबर्स हैं वो अलग पर्सन हैं, तो एक्सपीरियंस अगर मेंबर्स को है तो वो कंपनी का एक्सपीरियंस कैसे माना जा सकता है? अगर आप इतना कन्विक्शन के साथ, इतनी शिद्दत के साथ ये बोलते हो कि कंपनी अलग पर्सन है, तो फिर पूरी तरह मानो ना, तो एक्सपीरियंस सेम नहीं मान सकते हम, ठीक है। लेकिन डिसाइडेड केस लॉ में कुछ कुछ जगह डिसाइड किया गया है, आप अपनी किताबों में केस लॉ के नाम देख लीजिएगा।
जहाँ पे प्रमोटर्स, क्योंकि वो बहुत बड़े शेयर होल्डर्स होते हैं और कोई भी मतलब जो जनरली कोई भी डिसीजन मेकिंग होती है उसमें प्रमोटर्स की सबसे ज़्यादा से होती है, क्योंकि वोटिंग राइट्स जनरली उनके पास सबसे ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि हाँ, प्रमोटर्स का एक्सपीरियंस फिर भी काफ़ी हद तक कंपनी का एक्सपीरियंस माना जा सकता है। वो प्रमोटर्स कुछ एक, एक दो काम में बहुत एक्सपर्ट हैं, स्किलफुल हैं, तो वहाँ पे जो है हम मान सकते हैं कि यार कंपनी भी जो है वो स्किलफुल होगी उन चीज़ों में, क्योंकि प्रमोटर्स जो चला रहे हैं उस कंपनी को वो काफ़ी स्किलफुल हैं उस चीज़ में, ठीक है। और जेवी में, जॉइंट वेंचर में भी जो है हम ये मान सकते हैं कि जो जॉइंट वेंचर पार्टनर्स हैं उनका एक्सपीरियंस जॉइंट वेंचर कंपनी का काम आ सकता है। तो जॉइंट वेंचर या प्रमोटर्स, ये इस केसेस में जो है हाँ मान सकते हैं कि इनका एक्सपीरियंस काम आ सकता है और इनका एक्सपीरियंस माना जा सकता है कंपनी का एक्सपीरियंस, ठीक है, ओके। अब हम बात करते हैं बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक, और जनरली ये टॉपिक जब हम इलेवन ट्वेल्थ में होते हैं तो ये समझ आता नहीं है, आता वहाँ पे भी डिस्कशन थोड़ी बहुत वहाँ पे भी होती है, लेकिन आज इस चीज़ को ध्यान से समझ लेते हैं। देखिए, क्योंकि इसलिए भी समझ सकते हैं क्योंकि इस वीडियो में हमने काफ़ी देर तक काफ़ी डीपली चर्चा की है कि कंपनी की सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। अब देखिए, कंपनी की सेपरेट लीगल एंटिटी है, यानी कि जो कंपनी के ओनर्स हैं, मेंबर्स हैं, वो अलग हैं और कंपनी अलग मानी जाएगी, ठीक है। अच्छा, जब ये चीज़ पता लगी मेरे को, मैं मेंबर हूँ, मैं ओनर हूँ यानी कि उस कंपनी का, तो मैंने क्या किया कि चल यार अब तो कुछ भी कर लो, क्यों? क्योंकि आखिर में अगर कोई लाइबिलिटी आती भी है तो कंपनी भी आएगी, क्यों? क्योंकि कंपनी की तो सेपरेट लीगल एंटिटी है। तो हर दूसरा जवाब यही होता है, अबे कुछ भी कर, कंपनी की तो सेपरेट लीगल एंटिटी है, हम तक तो बात आएगी नहीं, ये तो देखा ही नहीं जाएगा कि उसके पीछे कौन लोग काम कर रहे हैं या मेंबर्स कौन है, कुछ कौन है। कोई सीयू भी करेगा तो कंपनी को करेगा, और कंपनी तो आर्टिफिशियल पर्सन है, तो जो भी होगा मतलब कंपनी पे होगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, कंपनी बंद हो जाएगी। ये बड़ा खतरनाक है, क्यों? क्योंकि इस तरह की चीज़ जब बहुत लोग करेंगे तो even company form of business से भी लोगों का विश्वास उठ जाएगा, और लॉ चाहे कितना भी रेगुलेट कर ले, फिर ये चीज़ भी जो है कहीं ना कहीं लूप होल निकल के नुकसान करेगी बहुत सारे स्टेक होल्डर्स का। तो इसलिए एक डॉक्ट्रिन निकाली गई, डॉक्ट्रिन यानी कि एक सिद्धांत कि आ, ये जो सेपरेट लीगल एंटिटी है इसको बहुत ही स्ट्रिक्टली अप्लाई ना किया जाए, और अगर हमें लगता है कि कंपनी के जो पीछे के लोग हैं वो कुछ गड़बड़ कर रहे हैं तो उनको धर दबोचा जाए और उनको एक्चुअली जो लाइबल किया जाए, और कंपनी पे जो लाइबिलिटी आनी थी वो उस पर आए आए, लेकिन एक्चुअली उन पे भी आए जिनकी वजह से कंपनी वो चीज़ कर रही है, ठीक है। तो कॉर्पोरेट वेल का मतलब क्या होता है? वेल का मतलब होता है पर्दा। तो पर्दा बीच में है और एक तरफ है कंपनी और दूसरी तरफ है मेंबर्स, बीच में है पर्दा। पर्दे से ये डिनोट होता है कि ये दोनों अलग अलग हैं। लेकिन लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल या पियर्सिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल का मतलब ये होता है कि जब हम ये पर्दा हटा देंगे तो कहीं ना कहीं जो मेंबर्स हैं पीछे या जो पीछे डायरेक्टर्स हैं वो जो है कहीं ना कहीं पकड़ में आ सकते हैं। हाँ, ये पर्दा लिफ्ट या पियर्स कब किया जाएगा? जब हमें एक्चुअली शक होगा कि जो है हाँ कंपनी फॉर्म को आगे रखकर उसके पीछे कुछ गड़बड़ियाँ चल रही हैं और कंपनी फॉर्म के थ्रू कुछ गलत काम हो रहे हैं, ठीक है, तभी।
उसी केसेस में कोर्ट्स जो है इस तरह की डॉक्ट्रिन का जो है इस्तेमाल करती हैं। We hope कि आपको समझ आया होगा ये। अच्छा देखिए, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल को अप्लाई करते वक्त कंपनीज एक्ट में भी बड़ी सारी प्रोविजंस बना रखे हैं, तो इसमें जो हम बात करते हैं, एग्जाम्पल दे लेते हैं। सेक्शन सेवन सबसेक्शन सेवन कहता है कि अगर इनकॉर्पोरेशन के वक्त आपने कुछ गलत इन्फॉर्मेशन दी जानबूझ के, तो इनकॉर्पोरेशन के वक्त इस तरह का काम किया तो हम डॉक्ट्रिन का ये वाली जो है वो यूज़ करेंगे, और जो एक्चुअली पीछे बंदे हैं जो इस तरह का जो है फ्रॉडुलेंट पर्पस करके जो है इनकॉर्पोरेशन करवाना चाह रहे हैं किसी कंपनी की, तो उनको पकड़ेंगे हम, ठीक है। ऐसे ही सेक्शन 251 इसमें जो है लिखा हुआ है कि अगर आप रॉन्ग एप्लीकेशन लगाते हो रिमूवल ऑफ नेम के लिए कंपनी रजिस्टर, एक्चुअली एक आगे प्रोविजन पढ़ेंगे हम स्ट्राइक ऑफ ऑफ कंपनीज, कि अगर आप एक्चुअली चाहते हो कि लंबा प्रोसीजर जो होता है उससे बचने के लिए एक शॉर्ट प्रोसीजर अगर आप चाहते हो वाइंडिंग अप का, तो उसको हम बोलते हैं स्ट्राइक ऑफ करना कंपनी, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो खुद ही। तो अगर हमें लगता है कि आप कुछ गलत पर्पस है आपका, आप बचना चाह रहे हो कुछ लाइबिलिटी से, इसलिए फटाफट आप कंपनी को बंद करवाना चाहते हो, तो भी हम आपको जो है पकड़ेंगे, आपको पकड़ेंगे, कंपनी को नहीं, या कंपनी को भी और आपको भी पकड़ेंगे, तो ये डॉक्ट्रिन जो यूज़ करेंगे। सेक्शन 339 बात करता है कि वाइंडिंग अप के दौरान, एक्चुअली क्या है कि वाइंडिंग अप के दौरान भी एक प्रोसेस है, क्योंकि ये तो कंपनी अपना काम करती रहती है, बस हाँ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं होता वहाँ पे, लिक्विडेटर अपॉइंट किया जाता है, वो उसके बाद सारी पावर्स आ जाती है एडमिनिस्ट्रेशन की, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की, और वो जो है काम करता है, लेकिन कंपनी मतलब तब तक, तब तक भी काम करती है, ठीक है। तो सेक्शन 339 में भी अगर जो है फ्रॉडुलेंट कंडक्ट होता है, कुछ गड़बड़ लगती है हमें कि जो काम जो है वो गलत हो रहे हैं वाइंडिंग अप के दौरान, तो भी जो है हम उन लोगों को पकड़ेंगे जिनकी वजह से कंपनी गलत काम कर रही है, ठीक है। उसके अलावा कई सारे डिसाइडेड केसेस में जो ये डिसाइड हुआ कि कब कब जनरली इस डॉक्ट्रिन का यूज़ किया जाएगा, तो मेनली तो तभी यूज़ किया जाता है जब हमें लगता है कि कंपनी के नाम पे, कंपनी को आगे रख के जो है कुछ गलत काम हो रहा है और पीछे कुछ लोग जो है इस चक्कर में बच रहे हैं, तो जो है हम ये डॉक्ट्रिन जो of lifting of corporate veil का यूज़ करेंगे। जनरली ये होता है कि जब कंपनी के नाम पे टैक्स बचाने की कोशिश की जा रही है या फ्रॉड करने की कोशिश की जा रही है किसी के खिलाफ, और या फिर जो है कंपनी एक्चुअली कुछ नहीं है, उसके शेयर होल्डर्स मेंबर्स जो है अपना आ, कुछ कर रहे हैं कंपनी को ढाल बना के, कंपनी के सेपरेट लीगल एंटिटी को ढाल बना के, तो भी जो है कहीं ना कहीं हम इंक्वायरी पर्पज़ के लिए एक्चुअली उनको लाइबल करने के लिए इस डॉक्ट्रिन का इस्तेमाल करते हैं। हम कौन मतलब कोर्ट्स करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ डिसाइडेड केसेस से हमें पता लगा कि कब कब ये डॉक्ट्रिन यूज़ होता है। इसी के साथ वैसे तो बहुत सारे कंसेप्ट्स हैं बेसिक्स ऑफ company law में, लेकिन हमें लगा कि ये कुछ कंसेप्ट जो है यहाँ पे डिस्कस करने चाहिए। बहुत सारे ऐसे बेसिक बातें हैं जो आपकी हेल्प करेंगी एक्चुअली किसी भी लॉ को डिकोड करने के लिए, इंटरप्रेट करने के लिए, वो चीज़ हम टाइम टू टाइम डिस्कस किया करेंगे। लेकिन फ़िलहाल हमें लगा कि इस वीडियो में हमें यहाँ तक जो है काफ़ी था और अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वी होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करना, और यदि आप हमारी आने वाली वीडियोस से भी जुड़े रहना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि इससे फ़ायदा ये है कि जैसे ही हम वीडियोस डालेंगे, और क्योंकि एग्ज़ाम बहुत पास है तो हम एब्रप्टली बहुत जल्दी जल्दी भी बहुत सारी वीडियोस डाल सकते हैं, तो आपको पता लगता रहे कि ठीक है ये वीडियो आ गई, ये वीडियो आ गई, ताकि आप अकॉर्डिंगली प्लान कर सको कि कौन सी वीडियो कब देखनी है। तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइएगा। वी होप कि आपको अच्छा लगा होगा, और कोई भी अगर सजेशन हो, फिर भी आप कोई भी डाउट हो तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा, और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कीजिएगा life bags sajal vats पे। और हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much, शुक्रिया।